विद्यार्थी परिश्वत के चात्रों को हाई कोट जज की कर छीनना भारी पड़ गया उनके खलाब पड़ाब पुलिस ने डखेती का मामला दर्जु किया है इसमें खास बात यह है कि अखिल भारती विद्यार्थी परिश्वत के चात्रों ने यह कार अपने लिये नहीं बलकि इस्टेशन पर गंभीर हालत में मिले एक वज़र्गों को हॉस्पिटल पहुंचाने के लिए इस्तमाल की थी उन्हें नहीं पता था कि छीनी गई कार किसी जज़ की है जज़ के ड्राइबर ने जब पुलिस को इसे घटना के बारे में जोनकारी दी तो पुलिस ने त्वरित कारवाई करते हुए ना सिर्फ कार को हॉस्पिटल केंपस से बरामत कर लिया बलकि एबी बीपी के दो चात्रों को भी इसके बाद पड़ाब थाने पर देर रात अखिल भारती बिद्यारती परिश्ट की चात्र हंगामा करते नजर आए और मुकदमा बापस लेने की मांग करते रहे लेकिन मामला हाई कोट जज़ से जुड़ा था इसलिए पुलिस ने अपने हाथ खड़े कर दिये मंगल बाद इस पी कारियाले का घ्राप किया और दर्ज मुकदमे बापस लेने की मांग की है फिलाल पुलिस ने जांस का आश्वासन दिया है और इसके बाद एबीबीप की शात्र धरने पर बैठे रहे कि अधिया था थाना पड़ाओ में एक आवेधन पर दियार जी जिब दाफस हो आथा कि एक अधिया था जाए जाए वो पिछिन के लिए गया है और उसमें जो साख्षिते उन पर से बारुपी फकड़े गया है उनके कारभाई कर रहे हैं तो इनका अपना पक्षर रखाया कि अधिया परिशन से विद्यारती परिसत के कार करता लौट के आ रहे थे तब हमें यह सूचना आई कि उस एक ट्रेन में एक इंसान को हार्टेक पढ़ रहा है तब हमने उसकी मदद करने के लिए उतारा फिर हमने आर पी एफ एम्बूलेंस अबको फोन लगाया तब हमार मदद करने कोई नहीं आया तब हमने गाड़ी को से बोला कि हमाई आप मदद कर दीजिए तब उन लोगों ने नहीं सुनी तो हमने उस गाड़ी में उन इंसान को बिठा के हम जैएच हॉस्पिटल ले गए जब हमें पता चला कि वह गाड़ी मजिस्टेट की थी हमारे पास